भारत की निचली अदालतों में तिरपन सौ यानी कि पाँच हजार तीन सौ जजेस की सीटें हैं खाली। चार करोड़ केसेस लटके हैं मझधार में, फिर भी नहीं हो रही जिला और सिविल जज की भर्तियाँ। कौन है जिम्मेदार, खुद न्यायतंत्र या फिर सरकार? आज जानेंगे इस एपिसोड में। नमस्कार, मैं हूँ साहिबा खान और आप देख रहे हैं uncut. लोगों के होश उड़ गए जब केंद्रीय कानून मंत्री Kiren Rijiju ने 16 जुलाई को संसद में बताया कि भारत की निचली अदालतों में, लोअर कोर्ट्स में करीब चार करोड़ दस लाख केसेस हैं जो लंबित हैं, pending हैं। इसके जवाब में भारत के chief justice NV Ramana ने जवाब दिया है कि इसीलिए है क्योंकि निचली अदालतों के लिए सही ढंग से भर्तियाँ नहीं हो पा रही हैं और साथ-साथ बुनियादी ढांचे की भी कमी है। सुनिए क्या कहा किरण जी ने और रमना साहब ने।
जो टोटल केसेस इस देश में pending है पाँच करोड़ के आंकड़ा की ओर जा रहे हैं, ये बहुत चिंता का विषय है। बहुत लोग बहुत हल्के में इसको कह देते हैं कि सरकार क्या कर रहे हैं, ये इतना करोड़ केसेस pending है, लॉ मिनिस्टर क्या कर रहे हैं। Cases, sir, it is not that cases are not settled, cases are settled more, but double the numbers of cases are fi-, being filed every day.
Pendency is often blamed on the judiciary. Due to paucity of time, I cannot explain the same in detail now. But a keen look at the websites of the courts will give you an idea about the huge workload on judges. The number of cases filed and disposed on each day is unimaginable. The rising number of frivolous litigations in an area of concern. For example, the well-meaning concept of public interest litigation is at times turning into personal interest litigation. No doubt, PIL has served a lot of public interest.
मगर भर्तियाँ और जुडिशियल इंफ्रास्ट्रक्चर की कमी कोई नई बात नहीं है। न्यायतंत्र में भर्तियाँ और एग्जीक्यूटिव यानी कि राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री और मंत्रीगण, इन दोनों के बीच अरसे से इसी मुद्दे पर खिटपिट चली आ रही है। पिछले साल अक्टूबर में chief justice NV Ramana ने बताया था कि हाई कोर्ट जज की सिफारिश की लिस्ट में 106 कैंडिडेट्स के नाम दिए गए थे, उनमें से केवल सात नाम ही केंद्र ने पास किए। अब chief justice NV Ramana का सीधा सीधा मतलब तो हम यही कहेंगे कि सरकार की गलती है, मगर Kiren Rijiju साहब ने संसद में साफ कह दिया है कि केंद्र को दोषी नहीं ठहराया जा सकता है। इन सभी चार करोड़ दस लाख pending cases में सबसे बड़ा मुद्दा यही है कि सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट तो चलो ठीक है, बड़ी अदालतें हैं, मगर दुर्दशा तो निचली अदालतों की है, जहाँ तिरपन सौ जजेस की खाली सीटें होने के बावजूद भर्तियाँ नहीं हो रही हैं। निचली अदालतें आपके राज्य सरकारों और हाई कोर्ट के तहत आती हैं, केंद्र का इनसे लेना देना नहीं है और हर राज्य का अपना एक तरीका होता है न्यायाधीशों को भर्ती करने का। कहीं एग्जाम होता है, कहीं इंटरव्यू, कहीं कुछ और, कहीं नोटिफिकेशन आ जाता है मगर एग्जाम नहीं होता है, कहीं एग्जाम हो जाता है तो रिजल्ट नहीं आता, रिजल्ट के बाद इंटरव्यू नहीं होता है, और ऐसी बुनियादी दिक्कतें हैं जिनकी वजह से न्यायाधीशों की भर्ती नहीं हो पा रही है।
तो सवाल ये बनता है कि राज्य सरकारें आखिर क्यों भर्ती नहीं कर रही हैं जजेस की, जबकि चार चार करोड़ cases है pending में, बैकलॉग में। सुप्रीम कोर्ट और केंद्र सरकार ने कई बार कोशिश की कि न्यायाधीशों की भर्तियों के लिए भारत भर में एक ही प्रक्रिया हो जाए, मगर ये फैसला भी उगता सूरज नहीं देख पाया। आइए आपको बताते हैं कि हमारे न्यायतंत्र की दुर्दशा कैसी है आंकड़ों के साथ। चार अगस्त चार अगस्त को राज्यसभा में एक जवाब में बताया गया कि निचली अदालतों में चार करोड़ दस लाख cases pending है, जबकि हाई कोर्ट में साठ लाख cases लंबित पड़े हैं। सुप्रीम कोर्ट की बात करें तो इकहत्तर हजार cases लंबित पड़े हैं। सुप्रीम कोर्ट में चौंतीस जजेस बैठते हैं, उसमें से तीन जज की सीटें खाली हैं। हाई कोर्ट में ग्यारह सौ आठ सीटें हैं, जिसमें से तीन सौ अस्सी सीटें खाली हैं और निचली अदालतों में तो चौबीस हजार छह सौ इकतीस में से पाँच हजार तीन सौ बयालीस सीटें खाली हैं। और हैरानी की बात तो यह है कि सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट को छोड़ करके निचली अदालतों का डेटा है ही नहीं, जबकि कानून मंत्रालय हर महीने डेटा पब्लिश करता है, मगर निचली अदालतों का उसमें कोई डेटा नहीं होता, केवल सुप्रीम कोर्ट का और हाई कोर्ट का डेटा होता है। रिसर्चर्स संसद में हो रहे वाद विवाद के ऊपर निर्भर रहते हैं कि भैया ये जो आंकड़े कोट करेंगे वो हम अपनी रिसर्चेज में कोट करेंगे। यही होता है जब डेटा नहीं होता, पॉलिसियां नहीं बन पाती हैं, कानून और बिल पारित नहीं होते हैं, किस बेसिस पर करेंगे? तो भाई दिक्कत तो हम समझ रहे हैं, मगर ये बताओ कि जिम्मेदारी किसकी बनती है इसे सही करने की, इसे ठीक करने की। सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट में नियुक्तियां सुप्रीम कोर्ट के और सरकार के सबसे सीनियर जजेस द्वारा की जाती हैं। निचली न्यायपालिका में नियुक्तियां राज्य सरकारें और हाई कोर्ट करते हैं। भारत की लोअर कोर्ट्स यानी कि निचली न्यायपालिका को दो भागों में बांटा गया है। पहला हायर जुडिशियल सर्विस यानी कि उच्च न्यायिक सेवा, जिसमें जिला न्यायाधीश डिस्ट्रिक्ट जजेस आते हैं। दूसरा लोअर जुडिशियल सर्विस, निचली न्यायिक सेवा में सिविल जजेस आते हैं, सिविल न्यायाधीश आते हैं। भर्ती प्रक्रिया में एक लिखित एग्जाम होता है और एक इंटरव्यू होता है। राज्य की हाई कोर्ट फैसला करती है सभी पोस्टिंग्स का और निचली अदालतों में प्रमोशंस का। इनके बावजूद कई राज्यों के अपने अलग रूल्स हैं भर्ती के लिए। 2018 में विधि सेंटर फॉर लीगल पॉलिसी की एक रिसर्च में पता चला था कि 29 राज्यों में से सिर्फ 10 ऐसे राज्य हैं जहां पब्लिक सर्विस कमीशंस एग्जाम कराने का जिम्मा लेते हैं, बाकियों में हाई कोर्ट जिम्मेदारी लिए हुए हैं। अब यही असंतुलन बुनियादी ढांचे को खराब करता है, कमजोर करता है। फिर मैंने आपको पहले भी बताया है कि कैसे अगर एग्जाम का नोटिफिकेशन आ जाता है तो एग्जाम नहीं होता, वो हो जाए तो पता चलता है कि इंटरव्यू नहीं हो रहा है, और ऐसे करते करते साल बीत जाते हैं। और राज्य सरकारें एक पर्टिकुलर बॉडी को भी डेजिग्नेट नहीं कर पाती हैं कि भैया आपकी जिम्मेदारी है, आप एग्जाम कराएंगे। इससे बच्चों को खुद नहीं पता होता है कि उनके जो एग्जाम रिलेटेड इश्यूज हैं वो उसे लेके किसके पास जाएं।
एक और मुसीबत यह है कि कई राज्यों में खुद बच्चे ही अपीयर नहीं करते हैं, करते हैं तो पास नहीं होते। 2019 में जम्मू कश्मीर के डिस्ट्रिक्ट जज एग्जाम में एक भी बच्चा पास नहीं हुआ और ऐसा चौथी बार हुआ था। 2019 में तमिलनाडु में भी ऐसा ही कुछ हुआ था। 3500 वकील डिस्ट्रिक्ट जज एग्जाम देने बैठे और एक का भी सिलेक्शन नहीं हुआ। बच्चों का कहना था कि नेगेटिव मार्किंग के चलते ऐसा हुआ है और सवाल भी बहुत इररेलेवेंट थे, यानी कि बेतुके थे। अब इसका हल क्या है? मुसीबत तो हमें पता है। कई बार सुप्रीम कोर्ट और केंद्र ने निचली अदालतों में भर्तियां करने की कोशिश की है खुद से। 2012 में केंद्र सरकार ने कहा था कि all India judicial service examination भी यूपीएससी की एग्जाम की तर्ज पर ही होना चाहिए, मगर राज्य सरकारें इस पर सहमति नहीं बना पाई और ये अभी भी लटका पड़ा है। फिर बीच-बीच में बेचारा सुप्रीम कोर्ट आ जाता है, आदेश देता है राज्यों को कि भैया इस डेट तक रिक्तियां भर दो, उस डेट तक भर दो, मगर राज्य सरकारें इस पर ध्यान नहीं देती हैं और फिर सुप्रीम कोर्ट को सख्त होना पड़ता है। इसलिए अक्टूबर 2018 में सुप्रीम कोर्ट ने खुद एक याचिका दायर की और 2007 में निर्धारित समय सीमा के अनुसार रिक्तियों को भरने में हाई कोर्ट और राज्य सरकारों द्वारा की गई प्रोग्रेस पर निगरानी रखनी शुरू कर दी। मगर बात वही है ना कि कब तक सुप्रीम कोर्ट निगरानी रखेगा भैया, कब तक आप स्पून फीड करेंगे? कभी तो सरकारों को जिम्मेदारी लेनी पड़ेगी। जानकारों का कहना यह है कि निचली अदालतों में क्या हो रहा है इससे किसी को कोई फर्क नहीं पड़ता है और शायद इसीलिए ढील पड़ी हुई है और भर्तियां नहीं हो रही हैं। दुनिया के सबसे बड़े लोकतंत्र में 4 करोड़ केसेस pending होना हमारी चरमराती न्यायपालिका की हालत को दर्शाता है। और ये मैं बात कर रही हूँ निचली अदालतों की। अब हल तो सब जानते हैं, सबको पता है, मगर उसे एग्जीक्यूट करना चुनौती है और उससे भी बड़ी चुनौती है राज्य सरकार और हाई कोर्ट को जिम्मेदारी उठाना। उम्मीद है आपको ये एपिसोड इन्फॉर्मेटिव लगा होगा, पसंद आया होगा। लगा हो तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। मैं हूं साहिबा खान और आप देख रहे हैं uncut.